Panchkula में I T B P के प्राथमिक प्रशिक्षण केंद्र में आज हेली स्लेदरिंग इवेंट का आयोजन किया गया, जिसमें I T B P के जवानों ने अपनी जाबाजी का जबरदस्त प्रदर्शन किया। इस हेली स्लेदरिंग इवेंट में I T B P के कमांडो ने हेलीकॉप्टर से रस्सी के सहारे नीचे उतरने की ड्रिल का प्रदर्शन किया। इस मौके पर I T B P के प्राथमिक प्रशिक्षण केंद्र के डी आई जी राजेश शर्मा ने जानकारी देते हुए बताया, महानिरीक्षक ईश्वर सिंह दुहन के कुशल मार्गदर्शन में सत्तानवे कमांडो फोर्स में एक सौ पाँच प्रशिक्षणार्थी प्रशिक्षण ले रहे हैं। उन्होंने बताया कि इस कोर्स की अवधि दस सप्ताह की होती है, जिसमें प्रशिक्षण लेने वाले जवानों को कठोर प्रशिक्षण के साथ साथ विषम परिस्थितियों से निपटने के लिए तैयार किया जाता है।
जी, जैसा कि आप जानते हैं, ये बेसिक ट्रेनिंग सेंटर भानु का भानु में है, I T B P का। यहाँ पे रिक्रूट्स की ट्रेनिंग की जाती है, लेकिन उसके साथ साथ ही हम लोग यहाँ पे बहुत से स्पेशलाइज कोर्सेज चलाते हैं। जैसे आप पीछे देख रहे हैं, हमारे पीछे ये एक एम आई सेवनटीन खड़ा हुआ है हेलीकॉप्टर। तो इस हेलीकॉप्टर में हम लोग जो स्पेशलाइज हमारे कोर्सेज हैं, जैसे कि कमांडो कोर्स, उसकी ट्रेनिंग दी जाती है। तो ये एक स्पेशलाइज ट्रेनिंग है। जो कोर्स ये प्रेजेंट कोर्स चल रहा है, ये नाइन्टी सेवेंथ कमांडो कोर्स है, जो कि तीन माह तीन जनवरी को शुरू हुआ था और दस हफ्ते का कोर्स है। बारह मार्च को ये ख़त्म होगा। अभी इसका छठा हफ्ता चल रहा है। ये कोर्स एक प्योरली स्पेशलाइज कोर्स है, जिसमें कि पूरे I T B P से जो चुनिंदा हमारे लड़के हैं, जवान हैं, जो मेंटली और फिजिकली रोबस्ट हैं, फिट हैं, परफॉर्मेंस जिनकी अच्छी है, उनको सेलेक्ट करके इस कोर्स के लिए भेजा जाता है। ये तकरीबन पच्चीस से अट्ठाईस साल या तीस साल की उम्र के जो लड़के हैं उनको भेजा जाता है, यानी कि इसका जो प्रोफाइल है इस पूरे कोर्स का वो बहुत यंग होना चाहिए। तो आज जो आप इस पीछे देख रहे हैं, ये एक स्पेशलाइज हमारी ट्रेनिंग दी जाती है इस कोर्स के मॉड्यूल के तहत, जिसको कि हम हेलीकॉप्टर स्लिदरिंग एक्सरसाइज बोलते हैं। इसका महत्व ये है कि किसी भी कमांडो ऑपरेशन में टाइम की बहुत महत्व महत्ता होती है। तो जल्द से जल्द अगर कमांडो को डिप्लॉय किया जाए, उसके पास उतना ही रिएक्शन टाइम ज़्यादा रहता है। तो हेलीकॉप्टर के द्वारा जल्दी से जल्दी कमांडो को एक स्थान से उठाकर दूसरे स्थान पर उनको डिप्लॉय किया जाता है और अब समय बचता है। और अभी आप जब देखेंगे, अब आपको इसको देख करके पता लगेगा कि इसमें डिग्री ऑफ डिफ़िकल्टी बहुत ज़्यादा है। सबसे पहले तो ज़मीन पर कमांडो को ट्रेन किया जाता है कि वो हेलीकॉप्टर में कैसे माउंट होता है, उसके बाद में डिमाउंट कैसे डिसमाउंट कैसे होता है। उसके बाद में पाँच मीटर से इसको किया जाता है, फिर दस मीटर से, एक दो रस्सी बांध करके, जिसको हम स्टिक्स बोलते हैं, स्टिक्स के मदद से कमांडोज को डिप्लॉय नीचे उतारा जाता है। वो अपने पूरा किट के साथ में और राइफल के साथ में वो नीचे उतरते हैं और तुरंत अपने एरियाज़ के लिए वो डिस्पर्स हो जाते हैं डिप्लॉय होने के लिए। तो बेसिक एरिया ये एक बड़ा टेक्निकल सब्जेक्ट है, इसमें चोट लगने का पूरा पूरा खतरा रहता है क्योंकि आप एक चलते हेलीकॉप्टर से नीचे उतर रहे हैं। तो ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट मॉड्यूल है हमारे कमांडो कोर्स का। ये कोर्स अभी अपने छठे हफ्ते में है और इसमें तकरीबन I T B P के सवा सौ से डेढ़ सौ जवान जो है वो विभिन्न यूनिटों से आते हैं ट्रेनिंग करने के लिए और इसका एट्रिशन रेट जो है वो तकरीबन चालीस से पचास परसेंट है। एट्रिशन जो कमांडो बन करके निकलता है दो ढाई महीने के बाद में, वो तकरीबन आप कहिए अगर डेढ़ सौ आया है तो उसमें से पचहत्तर या अस्सी आदमी ही।
बता दें कि I T B P के कमांडो को अनेक तरह की ट्रेनिंग दी जाती है। इसमें हेली स्लेदरिंग कमांडो फोर्स का एक मुख्य हिस्सा होता है। हेली स्लेदरिंग में कमांडो को हेलीकॉप्टर से रस्सी के सहारे नीचे उतरने की ट्रेनिंग दी जाती है, जिसका मुख्य उद्देश्य ये है कि हेलीकॉप्टर द्वारा कम समय में दुर्गम जगहों पर सैनिकों को तैनात किया जा सके। I T B P के अधिकारियों ने इस मौके पर बताया कि हेली स्लेदरिंग का प्रयोग आमतौर पर उन परिस्थितियों में किया जाता है जब खतरनाक लैंडिंग स्थिति के लिए जमीन नरम या समतल न हो। गौरतलब है कि कमांडो सभी बलों में विशेष सैनिक होते हैं, इसलिए एक कमांडो के पास स्लेदरिंग का बुनियाद कौशल होता है, जिसकी ट्रेनिंग आज करीब एक सौ पाँच कमांडो को Panchkula में दी गई। Panchkula से उमंग शोराण, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।